हेलो एवरीवन, मैं हूँ रीना और आप सभी का स्वागत है Reena Ki Duniya में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ झटपट बनने वाली गुलाब जामुन की रेसिपी। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही अपने दोस्तों रिश्तेदारों को शेयर भी कीजिए। तो चलिए फटाफट रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले लेना होगा गुलाब जामुन का पाउडर। तो यहाँ पे मैं रेडी मिक्स गुलाब जामुन का पाउडर ले रही हूँ, आप कोई भी गुलाब जामुन का पाउडर ले लें। और चलिए गुलाब जामुन के पाउडर को किसी बर्तन में निकाल लेते हैं। और बर्तन में निकालने के बाद यहाँ पे लगाना होगा इसका आटा। तो आटा एकदम सॉफ्ट सा, नरम सा आटा गूंद के तैयार करना होगा। तो आटा लगाने के लिए यहाँ पे लेना होगा दूध। दूध ठंडा या गर्म यहाँ पे नहीं लेना है, रूम टेम्परेचर पे ही दूध लेना है। तो चलिए इसका स्मूथ सा आटा गूंद के तैयार करते हैं। धीरे धीरे दूध को ऐड करते हैं, एक साथ दूध को ऐड ना करें, नहीं तो आटा आपका गीला हो सकता है। तो चलिए यहाँ पे एकदम नरम सा आटा गूंद के तैयार करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आटा गूंद के तैयार हो गया है और यहाँ पे हमारा थोड़ा दूध भी बच गया है। तो चलिए आटे को ढक के 20 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ते हैं ताकि हमारा आटा और भी नरम और सॉफ्ट हो जाए। तो 20 मिनट के बाद आपको लेना है इस तरह से देसी घी हाथ पे, और देसी घी को लेके आटे को थोड़ा मिलाना है। और आटे को मिलाने के बाद आप थोड़ा सा पाँच से सात मिनट के लिए इस तरह से और मसलना है आपको आटे को, ताकि आटा हमारा और भी नरम हो जाए। तो चलिए आटे को मसल लेते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। और पाँच से सात मिनट के बाद मसलने के बाद इस तरह से चाकू से काट लेना है ताकि आपका सारा गुलाब जामुन एक ही साइज़ का बन के तैयार हो। तो चलिए इसको काट लेते हैं। और काटने के बाद हाथ पे लेना है इस तरह से गुलाब जामुन को और हल्के हाथों से प्रेस करके नींबू का आकार का बनाना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं है। तो इसी तरह से सारा गुलाब जामुन को बना के करना है तैयार। और गुलाब जामुन में बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका गुलाब जामुन बाद में टूट जाएगा तलते वक्त। और यहाँ पे साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, बड़ा या छोटा। तो आप देख सकते हैं यहाँ साइड में हमारा तेल गरम हो रहा है, यहाँ तेल के जगह आप घी भी ले सकते हैं। तो चलिए धीरे धीरे करके गुलाब जामुन को तेल में डालना है इस एकदम हल्के हाथों से। तो चलिए डाल देते हैं। और डालने के बाद दो सेकंड के लिए छोड़ देना है और धीरे धीरे करके इस तरह से हल्के हाथों से सारे गुलाब जामुन को पलट देना है। तो चलिए सारे गुलाब जामुन को पलट देते हैं। और आप देख सकते हैं सारे गुलाब जामुन को हमने पलट दी है। और गोल्डन होने तक इसको सेकना है। गैस को मीडियम टू लो फ्लेम पे ही रखें। और अगर आपको यहाँ पे लाइट कलर का गुलाब जामुन पसंद हो तो इस स्टेज पे आप निकाल सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा और डार्क करूँगी कलर को। तो चलिए थोड़ा सा और सेक लेते हैं गुलाब जामुन को।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा गुलाब जामुन हो गया है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं और आपको मैं दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं टूटा है गुलाब जामुन और कितना अच्छा कलर आया है। तो चलिए सारे गुलाब जामुन को निकाल लेते हैं। बाकी का सारे गुलाब जामुन इसी तरह से आपको कर बना लेना है। तो चलिए चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए यहाँ पे एक कटोरी लेना है चीनी और डेढ़ कटोरी पानी ऐड करना है इसमें। और पानी ऐड करने के बाद पे गैस पे रख देना है और चीनी मेल्ट होने तक पकाना है। और यहाँ पे चाशनी एक तार या दो तार का नहीं बनाना है, इतना पकाना है एक उबाल आने तक कि चीनी हमारा मेल्ट हो जाए। जब तक यहाँ पे चीनी मेल्ट हो रहा है तो यहाँ पे मैं दो इलायची कूट के डाल दूँगी। आपको इलायची का फ्लेवर पसंद हो तो ऐड करें या स्किप भी कर सकते हैं आप। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा चाशनी चिपचिपी सी हो रही, तार बिल्कुल भी नहीं बन रहा है। तो गैस को करना है बंद। और गैस को बंद करने के बाद सारे गुलाब जामुन को चाशनी में ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद इस तरह से मिला देना है और 25 मिनट के लिए इसी तरह से ढक के छोड़ देना है। और बीच-बीच में एक दो बार पलट देना है गुलाब जामुन को, ताकि हमारा गुलाब जामुन अच्छे से चाशनी को पी ले। इस तरह से ढक देना है फिर से। और 25 मिनट के बाद मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। और आप देख सकते हैं 25 मिनट के बाद हमारा गुलाब जामुन कितना सॉफ्ट, स्पंजी और नरम बन के तैयार हुआ है। तो आप भी अपने घरों में बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।